अंदर बैठ जाओ शुरक्षित रहोगे हटा दो स्वालो हटा दो इनको बार फेक दो चलो बाबाई इस पे देखिए इस पे देखिए सब लटके हुए एक चीज और निकाता हूँ वह देखिए आगे वाली गाड़ी उस पे भी लटके हुए है वल्ला सब पीछे लटक के चल रहे है देखिए यह रहा हुटान का गेट देख तो वीडियो मेरा तो भाई साब बारिश बहुत त देखिए और मैं कैमरे का माइक अड़प्टर निकाल रहा हूँ और कैमरा भी पैक कर रहा हूँ जिन्दगी एक सफर है सुहाना यहां कल क्या हो किसने जाना वैसे तो यह एक फिल्मी गाना है लेकिन कभी कभी मुझे लगता है यह लाईने मुझे पर परफेक्ट फिट होती है और आज मुझे घर से निकले हुए औल इंडिया राइड पर हो चुके हैं पूरे पिच्चानमे दिन सिली गुडी में मैंने 3-4 दिन बिताए और कुछ काम करवाया अपनी बाइक में और सिली गुडी को थोड़ा सा एक्सप्लोर किया हाला कि सिली गुडी में मैं जादा एक्सप्लोर नहीं कर पाया पर वादा करता हूँ मैं दुबारा सिली गुडी आऊंगा और सिली गुडी को अच्छे से एक्सप्लोर करूँगा तो अब मैं निकल रहा हूँ सिली गुडी से भुटान की तरफ जिसकी दूरी है 155 किलोमेटर तो चलिए शुरुआत करते हैं भुटान राइट की तो अब मैं निकल रहा हूँ भोटान के लिए तो आज पहुंचूगा जयगाउँ और राइट नव अभी हूँ मैं होन से मोट पीड़ी तार्चिलिंग मोड पर और भाई लोग सी ओफ करने आये हुए तो थोड़ा कुछ सिली गुडी के आसपास ता जो एरिया है मैंने कल एक्सलोर किया था निलादरी भाई के साथ बहुत अच्छा से रहा इनके साथ मजा आया और इस बार तीन-चार दिन रहा लेकिन मुझे अगर अपडेट करने थे बाइक में कुछ काम था तो इस वजह से थोड़ा टाइम ज्यादा लगिया बाकी नेक्स ताइम पर शूर तो चलिए अब चलते हैं वुटान की तरह है जड़त को है आई शाबाश चल आगे चल तो पेट्रोल पहले भरवा लेते हैं शायद आगे मिले ना मिले वैसे तो मिली जाएगा ऐसा कुछ नहीं है कि गोवा में 60 रुपे 61 60 ऐसी कुछ है और कहीं पर भी चले जाओ तो हर जगा आपको 75 से उपर ही मिलेगा बाकी एक ऐसा ही स्टेट है जिसमें कि गोवा जिसमें की आपको जो प्राइब प्राइजिस हैं वह काफी कम है 60 के आज पास कितना भर गया 600 अगया ओमाइग गाड तो अब हम जिस रास्ते से गुजर रहे हैं यह पूरा फॉरेस्ट एरिया है यह है महाननदा वाइड लाइफ सेंचुरी यह दिखिए यह नहां पर लिखा हुआ है अब सेवक ओके वाव मैं लुक अट शीन ओगाड तो अचीज तो अधर बंदा क्या कर रही है फिशिंग उसको हटा रहे है किसलिए पैक आया होगा तो नजारा देखिए दोस्तों क्या खूबसूरत नजारा है देख देख के जीनी भर रहा है बहुत प्यारा लग रहा है यहां पर खड़े होकर सीधा नदी वहां से आ रही है बादल फ्लोट कर रही है यार अमेजिंग है अमेजिंग है गुल्मा बुल्मा बुल्मा ओके हाँ क्या फील है यार यहां पर क्या फील है सीरियसली चलो लेट्स गो बहुत दूर जाना है आज भी तो पहाडी रास्ता शुरू हो चुका है किर्पया अपनी कुर्सी की पेटिया बान लीजिए और अब बढ़ रहे हैं आगे की तरफ के चल रहा बाई साब कि अगे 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 सेवा काथी वाडी ओ भाई क्या कर रहे हैं तो इस इस सेवा काथी वाडी आइए टिंक यह रा पीछे उपर आपके देख सकते हैं बाकी मैं रुक निरा तू बग्रा कोटे और सिली गोडी लेफ्ट और हमें जाना है राइट वाओ इस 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 बारे बात कर रहा था तो यहीं रुकते हैं आई शावाज हम पहुंचे है कोरनेशन ब्रीज और काफी ब्यूटिफुल है मजा आ रहा है यहां पर यह देखिए पीछे देखिए बादल अल्टीमेट स्पोर्ट है अल्टीमेट और यह जो हाइट है कितनी हाइट होगी इस की ब्रीज की मालूम है यह देखो भाइसा बहुत गहरा है बहुत गहरा है बहुत गहरा है वहां से देखिए ट्रेन भी जा रही है और जो नजारा है आसपास का बहुत खुबसूरत है बहुत ही प्यारा है मजा आ रहा है तो चलिए यहां पर कुछ एक ड्रोन शॉट्स लेते और आपको दिखाते लेट आप लोर्ग अच्रूच्ट लूग्ट लेटों अचाँ अच्छ। झाल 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 तो हैसा मजा आया आई होब कि आपको अच्छे लगोंगे ड्रोन शॉट्स और यह था कोरोनेशन ब्रीज बूटान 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 मैं आ रहा हूं बूटान तो ओडला बाड़ी हम पहुच चुके हैं यहां पर मेरे ख्याल से करेंगे ब्रेक्फास्ट और भाई लोग फिर हो जाएंगे अलग आप चाहिए भी उसके खाना बें लुटान तो बस चीक है यही पर ब्रेक्फास्ट करके मैं निकल जाँ गाँ अच्छा है इधर यह बैट जाते ठीक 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 मैं बोल रहा हूं मस्त मजा आरा राइड में बहुत प्यारा रस्ता उल्लास तो उल्लास का मीनिंग है चीर्स बेंगवली में तो एक रोटी आगे ना भूग लग लगई ना दो लिया ना इसके लिए जो रोटी तीन बटर ना जाही पनीर लेकिन जो इसका रंग है बहुत डिफरेंट है और यह है अलू बाजा दिखाते हैं आपको एक्वेट यह अलू बाजा मेरा फेवरेट लेकिन इसके अंदर मिर्च बहुत डाल दिये नहों अब आप लूड़ पहुत चुका हूं माल बाजार बहुत भीड़ है यह आप देख सकते हैं रोड पर वी कितना ट्राइफिक है और पॉपूलेशन अहां गजब है गजब कैसे हो बढ़िया हो बढ़िया हो मस्त मज़े में है काम धन्दा ठीक है तो इस पर क्यों लटक के जा रहे हो अंदर बैठ के जाओ ना यार है चलो अंदर बैठ जाओ शुरक्षित रहोगे हटा दू स्वालों हटा दू इनको बार फेक दो चलो बाबाई इस पर देखिए इस पर देखिए सब लटके हुए एक चीज और दिकाता हम वो देखिए आगे वाली गारी उस पर भी लटके हुए मलब सब पीछे लटक के चल रहे हैं अजब गजब नजा रहे हैं गोहाटी 338 जैगाओ हो इज, थर्टी जीख किलो मेंटतर और मेरे ख्याल से में जाएगा और राइट-ंड साइड में आगे कहीं जाएगा पूश लेते हैं एक बार मेरे ख्याल से तो यही रास्ता है जैगाओ के लिए इस इदर से ओके हैं कूँ कहीं रुकते हैं यार कुछ पीने आज़ आज़ू तो ले लिया है हमने लेफ्ट हाशी मारा रेल्वेस्ट टेशन तो ये है तो आगे का जो मौसम है मुझे लग रहा है बहुत ज्यादा खराब है काले-काले बादल घिराए है तू कहां घिराया है कालू तो भाई साब बारिश बहुत तेज आ गई है और मैं कैमरे का माइक अड़प्टर निकाल रहा हूं और कैमरा भी पैक कर रहा हूं क्योंकि आगे बारिश बहुत तेज है यह देखिए और तेज हो रही है तो मिलेंगे अगले स्टॉप पे जहां पर की बारिश बंद हो जाए तो भूटान के माउंटेंस हैं उनके उपार बिल्डिंग बनी हुई है तो यहां से फोटोग्राफ भी मैंने लिए वह देखिए अब खचाक हम पहुँच चुके हैं जैगाओं में तो भाई साब कित्ते बड़े बड़े गड़े हैं पानी भरा हुआ है तो दिल थाम के बैठी है और कुर्सी की जो पेटी है वो बान के बैठी है आपको दिखाते हैं भूटान और इंडिया का इंटरनेशनल बॉर्डर आइमें गेट तो अभी मैं एंटर करने जा रहा हूं भूटान में लेट्स को देखिए ये रहा भूटान का गेट कि अधिए निचे से कहां से अधिए लिए निचे साथ है इन फी निचे साथ है और दो साल पहले यहीं से गया था ना अभी चेंज हो गया है ऑके अचा इमिग्रेशन ऑफिस कहां पर है तो अधो बंद है ना अधिए तो अभी थोड़ा सा गुँम खाक्त एंदर से इठर से को कि टिक इठर से पि करेंगेंज़ यहाँ बुटान में जाने का गेट कुन सा यहां इसे बीपी तो लीजिए हम एंटर हो चुके हैं भूटान में तो यह है पूरा भूटान और यह जो बौंडरी है यह इंडिया की है जो दिवार है उस तरफ इंडिया है इस तरफ भूटान है किधर से जाना है पता ही नी चल रहा है भाई सीरियसली बाहर में गेट कहां पर एक्जिट करने के लिए एक्जिट करने के लिए ओके थैंक यू कि निकल गए हम भूटान से और इंडिया की जो जमीन है उस पर आ गए तो डिफरेंस आपको पता चला होगा यह देखिए कि किदर हो देखते हो वीडियो मेरा क्रेट कितना दूर है और अब मैं कर रहा हूं एंट्री अपने होटल रूम में होटल हिल व्यू है यहां से पगड़ आराम से पानी इसके अना रुग जग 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 नीचे से नीचे से पगड़के लेए चलो नी तो पानी निकलेगा थोड़ा भूत अब जग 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 जगए अब कि अब जग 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 जगए अब जग चलेगा चोटा है लेकिन ठीक है यह बात्रूम अटेच है थाड़े 700 रुपे में और क्या मिलेगा यहां पर छोड़ तो कल वैसे भी निकलना है पर्मिट मिलिया है लेकिन बहुत मेहनत करनी पड़ी दो तिन घंटे लग गए आरस्टी है ओफिस में तो शाम के चार बचकर 49 मिनिट हुए है और मैं पहुचा हूँ चूखा से 10 किलो मेटर आगे क्या भी बंद का रखा रास्ता बंद नहीं पथर चाहिए तो आगे जाना चाहिए उपर से पथर के बेए बटा फट निकला जाए पूरा ही मुड़ गया तो पूरा मुड़ गया है तो पूरा मुड़ गया है कर दो आगे है झाल झाल